असलाव अलेकुम डियर्ट स्टुडेंट्स होब यू रभी फाइन बाइड ग्रेस आप अलमाई दी अला प्यारे बच्छो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम पॉच्छ नवर 3 एक्जरसाइज 10.1 जो की पहले एक्जरसाइज है मेंस्पुरेशन के चप्टर की उसको करने वाले हैं क्वाच्छ नवर 3 क्या है हमारे पास में दशेप आफ दी गाड़न इस रेक्टेंगलर इंडा मिडल एंड सेंसर्क्यूलर एट एंड इंड डाइग्रम जो हमने यहां पर बनाई है फाइंड डा एरिया एंड परिमेटर आफ दिस गाड़न लेंगत आफ रेक्ट इस पूरे गाड़न की जो लेंगत है फ्राम इस एंड डिस एंड जिन में यह दो रेडिया भी इसके इस लेंगत में कंट्रिबूट करते हैं वह लेंगत हमें दी गई है 20 मीटर और जो डाइमेटर यानकी विड़स आफ दिस गाड़न यानकी विड़स और रेक्टेंडर पार्ट आफ गाड़न वह असलमें डायमेटर फिट तूसं सर्कुलर रेंड जो डायमेटर हमें दी गई है वह मैं डायमेटर कितना 7 मेटर दी गई है तो रैडियस जाहिए बात ही 3.5 होगा विकाज राइड़स होता है राफ डायमेटर इसका मतलब रैडियस ऑफ इस तू संसर्कुलर रंड 3.5 मेटर ही जोगा थीक है अब अगर हम एडिया आफ दिस गाडन निकालना चाहिए ये आफ बिस गाडट पर प्लस अरिया इस तूस संसर्कुलर रेंड जोगा दोन संसर्कुलर रंड दस कौन रहे तो इनका एरिया सेम होगा इसका मंलब आर हम एक इक सि उसके लिए फार्मला है one half of pi r square because area of full circle is pi r square area of sim circle will be half of pi r square और r हमें पता है 3.5 है हर square चड़ाएंगे 3.5 into 3.5 मसला नहीं sim circular hands का area निकालना मसला यहां पर यह है कि rectangular part का area कैसे निकालेंगे उसके लिए हमें उसके rectangular part के length पता होनी चाहिए और विड़स पता होनी चाहिए अब देखी बेटा length of rectangular part ने बेटा वो एल डेश से हम डेनोड करेंगे वो बिल्कुल length of rectangular part total length of garden minus radius यह radius घठाना पड़ेगा यांद की 2r यांद की आर प्लस आर इस में कि लेंगस में कितना आएगा 20-2-3.5 20-3.5-2 वह कितना आएगा 13 मीटर यान कि 13 मीटर इसकी लेंगस है जो कि हमने डिनोट की एल डेश से जो इसकी ब्रेड़त है किसके रेक्टेलर पार्ट के वह बिलकुल डायमेटर ऑफ दिस इंसर्कुलर इसका बीच वाले रेक्टेलर का पार्ट का अभी हम अब निकाल सकते जिसमें लेंगस 13 मीटर और रेड़त कितनी है तो आसान सी बात है हम इसको निकाल सकते चले करते इस को स्टार्ट इसका स्लूशन कैसे आएगा हम लिखेंगे ऐसे ही यार लेंगत ऑफ गार्डन कितनी है यह वो ट्वंटी मीटर है बेटा उसके बाद में हम क्या करेंगे में आल्सो दे डायमीटर दायमीटर आफ इस अफ इस से इप इस से में सर्कूलर अंड डामितली इसके सेंसर्क्यूॉलर एंडस काते तेंस कौल टो इसका मदलब है कि रैडिय को सेंसर्क्यूलर एंड यह थीपोइंट फिट बिर फॉट फ्रियों सैंसर जंधींुलर भीक्विट को सबारी संक्रेंडसपली आजता वह3.5 मेंट्र ठेक है अब हम क्या एंगे बीटा अब हम डामेंशन साफ रेक्टेंगलर पार्ट निकालेंगे नौ लेंगत ओफ लेंगत ओफ रेक्टेंगलर पार्ट पार्ट के लेंगत क्या है वह अब देश से डिनोट की होएगी ला माइनस 2 वाइगी हम यहिंप्लायैगा एटा माइन चिंटी माइनस 2 इन्तो 3.5 हीच गया इसकाल जाम बार आएगा कोई गटना अगा फटट कितना अगा फट्युं also it is bread also it is bread bread यहनके rectangular part के bread कितनी है bread उसके असल में diameter के वराबर है जो कि साथ meter के वराबर है therefore therefore area of garden area of garden area of garden area of garden कितना होगा area of garden will be equal to area of rectangular part area of rectangular part प्लस आएगा बेटा two timers area of it is one semicircular end ठीक है बिलकुल ही आएगा जरा बता है area of it is rectangular part कितना होगा sir algebra formula language into paradise ते निकालेंगे area of rectangle L into B लेकिन यहाँ पर L नहीं है प्लस क्या आएगा one half half two timers because two अपना है बिटाफ दो circular semicircular end से जिसवाट से हमने यहाँ पर two लाना पड़ा पिकाज इस semicircular end और semicircular end का area equal होगा दोनों को होगा two timers one area of it is one semicircular end वो कितना है वन हाफ पायार स्क्राइब पायार स्क्राइब एक semicircular end का area आएगा यह तो और तू चला जाएगा लेंगे इंटू प्रेड़ा लेंगे कितनी है यह दैट थर्टीज मीटर और बिड़त कितने है तैट इस सेवन मीटर प्लस कितना आएगा यह दैट पायार स्क्राइब प्लस प्लस 3.5 1 0 3.5 2 0 because 3 points हमेट थीर पायं पाय। इस को हम लिखेंगे बेटा चले ऐसे लिखते है 3.5 3.5 वो कितना आएगा that will be equal to 91 plus 115055 पांस चटेगे की बेटा कैरी 1130 33 वो कितना आएगा 5 plus 3 that will be 8 यहां पे आएगा यहां पे आएगा बेटा 3 आएगा यहां पे ठीक है वो कितना आएगा 115055 पांच रहा यहां पे रहा है पांच आएगे पांच आएगे तो यहां पे यहां पे यहां पे 5 आएगा यहां पना आएगा यहां पे 8 प्लस 1 that will be 9 बेटा उसके बाद में 8 ब्लस 1 that will be 9 और उसके बाद में क्या है 3 plus 9 how much that will be that will be 12 3 plus 9 that will be 12 यान कि 129.5 meter square इसका area है यान कि 129.5 meter square इसका area यान कि area of the garden is that is equal to 129.5 meter square इसके बाद हमें क्या निकालना है सर्क परिमेटर निकालना है परिमेटर मतलब किसी भी geometrical figure की total boundary length परिमेटर आप इस गार्डन विल भी एक्चुली इकवर तो हाँ आप परिमेटर आफ इस टू टाइमस परिमेटर आफ इस संसर्कुलर एंड प्लस टू टाइमस जो लेंगत होगी ना बेटा लेंगत होगी ना बेटा लेंगस आफ इस रेक्टेंगलर पार्ट वह हम नहीं करना पड़ेगा तेक परिमेटर आप इस गार्डन किसके वरावर आएगा एक तो यह लेंगत कि इतने हाएगी हाफ आफ टूपाय आर्फ टूपायार यहां पर ठूपायार यहां पर आफ पर इसका मदलब टूटल परिमेट्र आप ऐस गार्डन विल्टू टू टमस हाफ आप तूपायार टूटाम संसर्कूलर एंड ठीक है प्लस आएगा टू टामू टंड्म पीरिमेटर इस इक तो आएगा टू टाम इस लेंग पार टू टाम इस टामल्ड डाश पुलस क्या आएगा को यहांपर इस लिए कि दो तर्कुलर एंड है और हाफ आफ डू पाई आर यहांपर कुर। 2 pi r तो ये और ये cancel हो जाएगा that will be 2 times l dash plus क्या आएगा बेटा plus आएगा 2 into pi into r ये चीज़ा आप calculate करोगे that will be the total parameter of there this very rectangular guard hope you have understood it thank you beta thank you